आज हम देखने वाले हैं भाषा की कौन कौन सी विशेषताएँ होती है। तो देखिए, आपको हेडिंग डालना है सबसे पहले कि भाषा की विशेषताएँ निम्न है। देखिए, हम किसी भी भाषा को सीखते हैं तो वह भाषा हमें पहले तो शुरू में कठिन लगती है और उसे बार बार सीखने पर वह हमें सरल लगने लगती है। जैसे इंग्लिश, देखिए इंग्लिश सभी को कठिन लगती है, लेकिन हम इंग्लिश की बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो हमें इंग्लिश अच्छी लगने लगेगी और सरल लगने लगेगी। यानी कि उसकी हम बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो वह हमें सरल लगने लगेगी। तो इसी तरह से हम कोई सी भी भाषा सीखते हैं तो पहले हमें उसे सीखने में कठिनता आती है और फिर हम उसे धीरे धीरे सीखते हैं तो हमें वहाँ सरल लगने लगती है। तो देखिए, सदैव भाषा सदैव कठिनता से सरलता की ओर उन्मुख होती है। तो ये आपका पहला पॉइंट हो चुका है। देखिए, जो भाषा है, भाषा में साहित्य रचना अधिक होती है। क्या होता है? भा, भाषा में साहित्य रचना अधिक होती है। तीसरा पॉइंट देखिए कि भाषा अनुकरण अनुकरण द्वारा लिखी जाती है। किसके द्वारा? अनुकरण के द्वारा लिखी जाती है। भाषा का क्षेत्र विस्तृत होता है। देखिए, भाषा का क्षेत्र बड़ा होता है, क्यों होता है? इसमें एक से अधिक बोलियाँ होती है। जैसे अपने अपने राष्ट्र की अपने अपनी बोली होती है। जैसे पंजाबी लोग पंजाबी भाषा का प्रयोग करेंगे, गुजराती लोग गुजराती भाषा का प्रयोग करेंगे। तो जिनमें एक से अधिक बोलियाँ होती है उसे भाषा कहते हैं। तो भाषा का क्षेत्र कैसा होता है? विस्तृत होता है। देखिए, चौथा पॉइंट है, जैसा कि इसका क्षेत्र विस्तृत होगा तो इसमें एक से अधिक बोलियाँ बोली जाती है। तो भाषा में एक से अधिक बोलियाँ बोली जाती है। इसके बाद है पांचवा पॉइंट, भाषा औपचारिकता का प्रतीक है। तो जो भाषा है इसका प्रयोग सरकारी कामकाज में भी किया जाता है। जैसे कि जब हमें बिजली की समस्या आती है तो हम आवेदन लिखते हैं तो उसमें भाषा का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद स्कूलों में प्रचार आचार्य आचार्य प्रधान अध्यापक को आवेदन, छुट्टी की जो भी हम आवेदन लिखते हैं उसमें भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो पाँच पॉइंट है, पाँच को एक बार और अच्छे से हम दोहराते हैं कि भाषा सदैव कठिनता से सरलता की ओर उन्मुख होती है। भाषा में साहित्य रचना अधिक होती है।
भाषा अनुकरण द्वारा लिखी जाती है और भाषा का क्षेत्र कैसा होता है? विस्तृत होता है। भाषा में एक से अधिक बोलियाँ होती है। कितनी बोलियाँ होती है? एक से अधिक। इसके बाद है भाषा औपचारिकता का प्रतीक है। इस भाषा का उपयोग सरकारी कामकाज में भी किया जाता है। तो ये आपके छह पॉइंट है। कितने पॉइंट है? छह पॉइंट है। तो आप छह पॉइंटों का पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से और इन्हें अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए।